जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। मैं पंडित आशीष शर्मा लेकर आया हूं बृहस्पति देव से जुड़ी हुई एक अहम जानकारी। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गुरु बृहस्पति देव कर्क लगन के लिए सभी बारह भावों में किस प्रकार के फल देने वाले हैं। बृहस्पति देव जहां कर्क लगन में छठे घर और भाग्य भाव के स्वामी हैं, यानी आपकी कुंडली के अंदर छठे स्थान के मालिक और नवम भाग्य धर्म के मालिक बृहस्पति देव बारह भावों में किस प्रकार का परिणाम देंगे, उसके बारे में हम यहाँ विस्तृत रूप से चर्चा करने के लिए आए हैं। बृहस्पति को कुंडली के अंदर सबसे अधिक मुख्य ग्रह कहा गया है। वो इसीलिए है कि बृहस्पति कुंडली के अंदर धन भाव, संतान, बुद्धि, भाग्य, कर्म और लाभ, इन पांच मुख्य कारकों का अधिकार बृहस्पति देव के ऊपर ही है। अब ऐसा ग्रह कुंडली के अंदर अगर अच्छे स्थितियों में विराजमान हो जाए तो आप समझ लीजिएगा आपको अपने जीवन में इन सब चीज़ों से संबंधित कारकत्वों में फ़ायदा मिलेगा, जीवन में इनसे संबंधित परेशानियां आपके पास नहीं होंगी। धन होना और धन का संचय होना बृहस्पति देव के हाथ में है, जिसके ऊपर बृहस्पति देव की कृपा है उसके जीवन में उसको धन धान्य की स्थिति से कभी भी परेशान होना नहीं पड़ेगा। अब ऐसा ही एक ग्रह के बारे में हम यहाँ चर्चा शुरू करने वाले हैं कि बृहस्पति देव कर्क लगन के सभी बारह भावों में कैसे परिणाम देंगे, उसको हम पृथक पृथक रूप से यहाँ बात करनी शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले हम यहाँ बात करने वाले हैं कि बृहस्पति देव अगर आपके लग्न में ही विराजमान हो तो कैसा रहेगा। कर्क लगन चंद्रमा का लगन है और बृहस्पति अगर वहाँ बैठ जाएं तो ये उनके मित्र की राशि है। यहाँ पर बैठने के बाद कहते हैं व्यक्ति मित्र के घर में जाके बैठे तो अच्छा महसूस करता है। उसी प्रकार से चंद्रमा की राशि उनके मित्र की राशि है, एक सौम्य ग्रह की राशि है, तो उस लिहाज से ये प्लेनेट बहुत बेहतर हो गया। शुभ ग्रह की राशि में शुभ ग्रह का जाना अपने आप में बेहतर फल देता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। साथ ही साथ बृहस्पति देव यहाँ उच्च के होते हैं और दिग्बली भी होते हैं। दिग्बली ग्रह आपको सही समय पर सही दिशा देने वाला एक ग्रह होता है, उस लिहाज से ये बहुत अच्छा है। ऐसा बृहस्पति आपको जीवन में जब भी उसकी महादशा या अंतर्दशा होगी तो आपको अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए देगा, साथ ही साथ मान सम्मान में भी आपके वृद्धि करेगा। बृहस्पति जब यहाँ उच्च के होते हैं तो हंस नामक महापुरुष योग बनाते हैं। हंस नामक महापुरुष योग बृहस्पति के कारकत्व में वृद्धि करता है। धन का कारक है, संतान का कारक है, लाभ, धर्म, कार्य, इन सब चीज़ों में बढ़ोतरी होती है, क्योंकि लगन में बैठा हुआ उच्च का ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा के अंदर सम्मान को बढ़ाएगा, आयु में वृद्धि करेगा, रोगों को हटाएगा, लोगों के बीच में मान सम्मान देगा। वहीं षष्ठेश होकर लगन में बैठना व्यक्ति के जीवन में मेहनत करने की क्षमताओं को बढ़ाता है, यानी बड़ी से बड़ी चुनौतियों को व्यक्ति अपने जीवन में अपने साहस के बल पर हरा देता है। वहीं बृहस्पति भाग्येश भी हैं। भाग्य स्थान का मालिक लगन में हो, उच्च का हो, यानी व्यक्ति का भाग्य कहीं ना कहीं उच्च लेवल का है। ऐसे ग्रह की दशा अंतर्दशा में अगर ये ग्रह पीड़ा में ना हो, सूर्य की आभाओं से अस्त ना हो, तो आपको भाग्य भवन का लाभ मिलेगा। यानी आपका भाग्य का मालिक अगर कुंडली के अंदर उच्च का हो गया तो समझ लीजिए भाग्य का उच्च से संबंध बना और वो उच्च का संबंध लगन के अंदर जाके बना है। और लगन से ही हमें जीवन की बहुत सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं, क्योंकि लगन से ज़्यादा शुद्ध स्थान कुंडली में कोई हो ही नहीं सकता। तो उस लिहाज से ये ग्रह बहुत अच्छा है। अब बृहस्पति को देखिएगा, लगन में बैठकर पांचवी, सातवीं और नौवीं दृष्टि भी देते हैं। जब बृहस्पति लगन से पंचम भाव पर दृष्टि देते हैं तो संतान के लिए अच्छा है, शिक्षा के लिए अच्छा है, पूर्व पुण्यों के लिए अच्छा, आपके ज्ञान के लिए, आपके मंत्री पद तक को भी दिलाने वाला ये प्लेनेट होता है कि ये व्यक्ति अपने जीवन में अपनी बुद्धि, अपनी योजनाओं के बल पर आगे बढ़ता है। वहीं सप्तम भाव के ऊपर इसकी दृष्टि का आना आपके वैवाहिक जीवन को सकुशल बनाता है, आपके जीवन में विवाह का सुख आपको देता है, पब्लिक इमेज आपकी बढ़ाता है, उस लिहाज से ये ग्रह अच्छा है। वहीं बृहस्पति लग्न में बैठकर जब भाग्य स्थान को वापस दृष्टि दे रहे हों तो ये कहते हैं भाग्य और लगन का बहुत अच्छा योग, धर्म कर्म के कार्य करेगा, सामाजिक कार्य करेगा, समाज से जुड़े हुए कार्य करेगा और इन सब में व्यक्ति लाभ मिलेगा। तो ये सब स्थितियां बृहस्पति देव लगन में बैठकर देंगे। अगर वो किसी भी प्रकार की पीड़ा में नहीं है, खराब ग्रहों के संगत में नहीं है, ग्रह युद्ध में नहीं है, अस्त नहीं है, तो ये ग्रह अच्छा ही फल देगा। वक्री होने पर भी ये ग्रह यहाँ अच्छा ही फल देगा। चलिए अब बात करते हैं कि बृहस्पति अगर आपके धन भाव में दूसरे घर में बैठे तो कैसा। दूसरे घर में भी बृहस्पति की मित्र की ही राशि है और ये राशि सूर्य की राशि है। जब सूर्य की राशि में दूसरे घर के अंदर बृहस्पति हों तो सूर्य है राजा और बृहस्पति हैं आचार्य, यानी ऐसे लोगों की भाषा, ऐसे लोगों की भाषण शक्ति बहुत ज़्यादा प्रभावशाली होती है। ये जहाँ जिस जगह बैठकर बात करते हैं वहाँ लोगों के बीच में अपनी छाप छोड़ देते हैं। उस प्रकार का अच्छा संकेत यहाँ बृहस्पति देव दे रहे हैं।
साथ ही साथ बृहस्पति की ये स्थिति एक ओजस्वी वाणी देने वाली है। अधिकतर नेता, राजनेता, फिल्म इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग, उपदेश देने वाले लोग के कुंडली में इस प्रकार के कॉम्बिनेशंस को देखा गया है, क्योंकि ये राजा की राशि है, यानी ऐसा व्यक्ति अनुशासन प्रिय होता है, वचनबद्ध होता है, अपने जीवन में सात्विक कर्म करने वाला, सात्विक भोजन करने वाला, गलत भोजन को न ग्रहण करने वाला, गलत बात को न बोलने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। जब आपकी बृहस्पति धन भाव के अंदर बैठते हैं तो बृहस्पति के लिए कुछ शास्त्रों में लिखा गया है कि बृहस्पति धन का कारक है। कारक ग्रह कुंडली के अंदर धन भाव में हो तो कहते हैं कारको भावनाशाय। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको धन ही नहीं मिलेगा, इसका मतलब है कारको भावनाशाय, ऐसा ग्रह आपको धन तो देगा लेकिन धन का नाश कर सकता है। घर परिवार के लोगों द्वारा आपके धन को नुकसान पहुंचा सकता है, शत्रुओं के द्वारा, कोर्ट कचहरी के द्वारा आपको नुकसान पहुंचा सकता है। क्योंकि बृहस्पति यहाँ छठे घर के मालिक होकर धन भाव में बैठे हैं, इसलिए कहीं ना कहीं आपके धन पे आपके शत्रुओं की नज़र हो सकती है, आपके कुटुंब के लोगों की नज़र हो सकती है, अन्य लोग आपके जीवन में आपको धन के हड़पने के लिए भी पूरी योजनाएं बनाकर रखेंगे। उससे थोड़ा सा आप लोगों को यहाँ सावधान रखना होगा। बृहस्पति की जब पंचम दृष्टि छठे ही भाव पर आए तो ऐसा व्यक्ति योजनाएं बनाकर अपने ज्ञान, अपनी बुद्धि के बल पर, यानी साहस का प्रयोग ना करते हुए, ज्ञान का प्रयोग करते हुए अपने शत्रुओं को हराने वाला होता है। जब अष्टम भाव पर बृहस्पति की दृष्टि आती है तो पैतृक संपत्ति की प्राप्ति कराने का भी एक योग ये कहलाता है। साथ ही साथ ऐसा बृहस्पति जीवन में आपको सभी प्रकार की अड़चनों से निकालने वाला होगा, क्योंकि छः और आठ पर जब बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है तो वहाँ से संबंधित बुरी स्थितियों को ये ग्रह ढकने वाला होता है। वो स्थितियाँ किसी घर परिवार के बड़े लोग के सहयोग से मिल सकती हैं कि आप किसी समस्या में फंस रहे हो, घर के बड़े लोग ने आपकी समस्या को सॉल्व कर दिया, उस लिहाज से ये बहुत अच्छा है। साथ ही साथ आप स्वयं के ज्ञान के बल पर या अपने पैसे के बल पर भी अपने शत्रुओं को छुपा सकते हैं, दबा सकते हैं। बृहस्पति की जब कर्म भाव पर दृष्टि होती है तो व्यक्ति का कर्म और वाणी का बहुत गहरा संबंध बन जाता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में कर्म करते हुए आगे बढ़ता है, वो कर्म बोलचाल से संबंधित हो सकता है, यानी आप अपने प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ज़्यादा बोलचाल का इस्तेमाल कर रहे हों, आप बैंक में काम कर रहे हों, आप कैशियर हों, आप सीए हों, आप वकालत से संबंधित कार्य करते हों, जहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा बोलचाल से संबंधित कार्य हो, वो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा होता है।
तो बृहस्पति दशम को देखें, कभी-कभी व्यक्ति कुटुंब से जुड़ा हुआ काम, खाने पीने से जुड़ा हुआ कार्य करके भी जीवन में लाभ ले लेते हैं, क्योंकि बृहस्पति यहाँ भाग्य भवन का मालिक है, लेकिन ये ग्रह यहाँ धन से संबंध तो बनाता है, परिवार से, कुटुंब से, पिता से धन तो मिलता है, लेकिन जब ये नवम भाव से छठे घर में बैठ जाता है, यानी दूसरे घर के अंदर, तो इस दशा अंतर्दशा में व्यक्ति को धन से संबंधित समस्याएं, धन का अधिक खर्च होना, बीमारी पे, झगड़े झंझटों पे पैसा खर्च होना भी ऐसी स्थितियों में देखा जाता है। अगर यहाँ पर बृहस्पति पाप ग्रहों से पीड़ित है तो ये ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में आपको शारीरिक कष्ट भी दे सकता है। सूर्य की आभाओं से अगर ये ग्रह अस्त हो जाए, क्योंकि यानी द्वितीय दूसरे ही भाव में अगर बैठ जाए, तो धन तो आपको ये देगा, लेकिन धन को कमाने के लिए आपसे बहुत ज़्यादा मेहनत कराएगा। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपका बृहस्पति कुंडली में इस प्रकार से है तो आपको पहले ही सावधान हो जाना है कि हमारे साथ बृहस्पति की दशा में ये स्थिति घट सकती है, क्योंकि दूसरा घर मारक स्थान भी कहलाता है, छठा घर बीमारी का कहलाता है। अब छठा और मारक का संबंध बना तो अकेले बृहस्पति तो यहाँ मारक या रोग नहीं देंगे। जब तक इनके ऊपर पाप ग्रहों का प्रभाव नहीं होगा, अशुभ ग्रहों से के साथ होने चाहिए, शुभ ग्रहों की दृष्टि नहीं होनी चाहिए, ना साथ में हो, तो ही ये अपनी दशा अंतर्दशा में आपको शारीरिक कष्ट दे सकते हैं। चलिए मैं बात करता हूँ बृहस्पति आपके अगर तीसरे घर के अंदर हो तो कैसा है। सबसे पहले आप ये देखिएगा कि तीसरे घर के अंदर बृहस्पति, क्योंकि थर्ड हाउस व्यक्ति की प्रतिभा के लिए जाना जाता है, आपकी हॉबीज़ के लिए जाना जाता है, आपके मित्र, आपके पड़ोसी, आपकी यात्राएं, आपके जीवन में बनने वाली योजनाओं का तीसरे घर के अंदर बहुत बड़ा रोल होता है। अब बृहस्पति जैसा ग्रह जब तीसरे घर के अंदर बैठा हुआ हो तो आप इसको समझ सकते हैं कि बृहस्पति आपसे ऐसा साहस कराएगा जो साहस आपके जीवन में आपके कार्य को लेकर हो, योजनाओं को लेकर हो, किसी अच्छे पद प्राप्ति को लेकर हो, या ये कह सकते हैं धर्म कर्म के कार्यों को लेकर हो, एजुकेशन के कार्यों को लेकर हो। यानी बृहस्पति का जो कारकत्व है उन्हीं कारकत्वों से संबंधित ही वो आपको साहस देगा। आपको पढ़ाई का शौक है, आपको पढ़ाई में आके बिठाएगा। आपको भाषण शक्ति का शौक है, प्रीचिंग उपदेश देने का शौक है, आप कोई धर्म से संबंधित कार्य करना चाह रहे हैं, एनजीओज में काम करना चाह रहे हैं, किसी धार्मिक संस्था से जुड़कर काम करना चाह रहे हैं, तो वो सारी स्थितियां ही आपके इस बृहस्पति के कारण आती हैं। अब बृहस्पति यहाँ भाग्य स्थान का मालिक होकर तीसरे घर में और भाग्य स्थान को वापस देख रहा है, यानी व्यक्ति का धर्म के प्रति झुकाव हो रहा है, व्यक्ति का सात्विकता के प्रति झुकाव हो रहा है, व्यक्ति का समाज के कल्याण परोपकार की भावना के प्रति झुकाव निरंतर बढ़ता जाएगा। ऐसे व्यक्ति धर्म के प्रति बहुत ज़्यादा आसक्त होते हैं, धार्मिक कार्य करते हैं।
सामाजिक कल्याण की बातें करते हैं और समाज कल्याण में स्वयं सहयोग भी देते हैं, अपनी मेहनत भी उस चीज़ के लिए करते हैं। बृहस्पति छठे घर का मालिक होकर जब तीसरे घर के अंदर हो तो साहस में वृद्धि कराता है, क्योंकि छठा घर संघर्ष के लिए जाना जाता है। और ग्रह जब अपने से दशम में बैठे तो ये व्यक्ति अपने जीवन में अपनी मेहनत और साहस के बल पर अपने भाग्य का निर्माण करता है। तो वो स्थिति बहुत सुंदर है। बृहस्पति की पंचम दृष्टि जब सप्तम भाव पे आती है तो ये व्यक्ति अपनी पत्नी के प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षित हो जाता है, या ये कह सकते हैं पत्नी का बहुत अधिक ध्यान रखने वाला, पत्नी को मन से प्रेम करने वाला, संतान जितना प्रेम ऐसे लोग अपने पत्नी को करते हैं और कोशिश करते हैं कि उनके जीवन में उनकी जो एक तरीके से परिवार है या वैवाहिक जीवन है वो किसी प्रकार से टूटना या बिखरना नहीं चाहिए। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। भाग्य स्थान को देखकर भाग्य में बढ़ावा और वहीं लगातार लाभ स्थान को दृष्टि देना, यानी नौवीं दृष्टि से जब ये भाग्य स्थान को देख रहे हो तो ये स्थिति अपने आप में बहुत सुंदर हो जाती है। ऐसा व्यक्ति को निरंतर सोर्स ऑफ इनकम बने हुए रहते हैं। तो ये स्थिति अपने आप में बहुत बेहतर है। जब बृहस्पति यहाँ बुध की राशि के अंदर हों तो ये आपके ज्ञान में वृद्धि करते हैं। चलिए अब मैं बात करता हूँ बृहस्पति अगर आपकी कुंडली में चौथे स्थान में हो तो कैसा है। चौथा स्थान सुख का स्थान है। यहाँ बृहस्पति की अगर देखें तो ये शत्रु राशि में पड़े हुए हैं, लेकिन ये शुक्राचार्य की राशि है। आचार्य की राशि में यानी दैत्य आचार्य की राशि में देवताओं के आचार्य का प्रवेश अगर हो जाए तो समझ लीजिएगा कहीं ना कहीं ज्ञान का विस्तार ही होगा, ज्ञान का प्रचार प्रसार ही होगा। बृहस्पति नेचुरल शुभ ग्रह हैं और एक शुभ ग्रह की राशि के अंदर जब आ जाते हैं तो व्यक्ति के को पूरी तरीके से सहयोग देते हैं घर परिवार के सुख का। व्यक्ति अपने जीवन में स्वयं के बल पर मकान बनाने में सक्षम होता है, परिवार को संभालने में सक्षम होता है, घर की खुशियों को बिखरने नहीं देता है, उनको अपने अंदर अपने भीतर संभालने की योजनाएँ या स्थितियाँ उनके अंदर भली भांति होती हैं, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। वहीं बृहस्पति छठे घर का मालिक होकर जब शत्रु राशि में बैठता है तो कभी-कभी मकान बनाने में व्यक्ति को काफ़ी साहस करना पड़ता है, काफ़ी संघर्ष करने के बाद उसको वो चीज़ें प्राप्त होती हैं, क्योंकि एक तो ग्रह छठे घर का मालिक है, दूसरा वो ग्रह शत्रु की राशि में है, लेकिन सौम्य राशि के अंदर है तो मकान का सुख देगा, क्योंकि यहाँ भूलना नहीं चाहिए कि बृहस्पति भाग्येश भी है। भाग्य स्थान का मालिक बृहस्पति जब चौथे घर के अंदर बैठे तो आपका भाग्य आपके सुख से जुड़ जाता है। आपको भाग्य के बदौलत भूमि, जमीन, ज़्यादा सुख साधन मिलेंगे और उनसे आप अपने जीवन में तरक्की करेंगे, इसमें कोई भी संदेह नहीं है।
तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अपने आप में बहुत बेहतर है। जब बृहस्पति चौथे घर से बैठकर पंचम दृष्टि से अष्टम भाव को देखें तो निश्चित ऐसे व्यक्ति को पैतृक सहयोग, पैतृक संपत्ति, कोई छुपा हुआ धन, कोई गड़ा हुआ धन, ऐसी स्थिति मिल जाती है, या कहीं से कभी-कभी तो ससुराल पक्ष से भी व्यक्ति को प्रॉपर्टी का लाभ मिल जाता है। और बृहस्पति जब चौथे घर में बैठकर सप्तम भाव को सप्तम दृष्टि से दशम भाव को देखें, कार्य क्षेत्र में वृद्धि होगी, सौम्य तरीके से कार्य क्षेत्र में वृद्धि होगी। आप किसी प्रकार का गलत धन नहीं कमाएंगे, सात्विकता से कार्य करेंगे, बेईमानी से कार्य नहीं करेंगे, सोर्स ऑफ इनकम आपका बना रहेगा। लेकिन जब बृहस्पति बारहवें घर में को भी दृष्टि दें तो कहीं ना कहीं खर्च की स्थितियां भी आपके जीवन में लगातार आपके सामने आती ही रहेंगी। साथ ही साथ सोर्स ऑफ इनकम तो बना रहेगा, खर्च भी बराबर रहेगा। कभी-कभी प्रॉपर्टी परचेस के लिए भी खर्च करता है व्यक्ति, यात्राओं के लिए खर्च करता है, दूर स्थान की यात्राओं के लिए, धार्मिक यात्राओं के लिए या विदेश यात्रा तक भी कराता है, उन चीज़ों के लिए भी इन दशा अंतर्दशा में व्यक्ति का खर्च हो जाता है। तो उस प्रकार की स्थिति चौथे घर में बैठे हुए बृहस्पति देंगे। अगर बृहस्पति देव यहाँ अस्त ना हो, खराब ग्रहों के द्वारा पीड़ित ना हो, राहु केतु अक्षस के निकट ना हो, तो ये अपनी दशा अंतर्दशा में बहुत अच्छा परिणाम आपको प्राप्त कराएंगे। अब बात करते हैं कि बृहस्पति अगर पंचम भाव में हो तो कैसा होगा। पंचम भाव में मंगल की वृश्चिक राशि है, जो कि एक जल तत्व राशि है। जल तत्व राशि में बैठा हुआ बृहस्पति यानी व्यक्ति को सोचने के लिए मजबूर करता है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में बहुत ज़्यादा सोच विचार करने वाला होता है। सोच समझ के किसी भी बात को गहराई तक जब तक नहीं सोच लेगा तब तक उस कार्य को नहीं करता है, क्योंकि एक तो बृहस्पति ज्ञानी और विवेकशील ग्रह हैं और वो मंगल की राशि में वृश्चिक राशि जो गहराई रखते हुए है और उसके साथ भी पंचम भाव में हो तो बुद्धि का और ज्ञान का बहुत बड़ा समन्वय यहाँ होता दिखाई देता है। उस लिहाज से अच्छा है, एजुकेशन के क्षेत्र में ही अच्छा है। ऐसे लोग कभी-कभी रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री, बायोलॉजी ऐसे क्षेत्रों में पढ़कर आगे चलते हैं। अगर इसके ऊपर सौम्य ग्रहों का प्रभाव होता है तो ऐसे व्यक्ति लिटरेचर के सब्जेक्ट पढ़ते हैं। फिर वो टेक्निकल एजुकेशन ना पढ़ के लिटरेचर के subject, history, geography, political science, ये सब चीज़ें वो अपने अध्ययन में करते हैं। लेकिन एजुकेशन के लिए ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। छठे घर का मालिक होकर बृहस्पति जब पंचम भाव में बैठे तो शिक्षा में थोड़ा बहुत अवरोध आएगा, लेकिन इसको मैं कोई बहुत बड़ी हानि नहीं कहता। अगर आपका बृहस्पति यहाँ पीड़ा में नहीं है तो आपको संतान का सुख भी अवश्य देगा, इसमें कोई संदेह नहीं। हाँ, छठे घर का मालिक होकर पंचम में है, पाप ग्रहों से पीड़ित है और अस्त है, तो पहली संतान की प्राप्ति में ये आपको परेशान अवश्य करेगा।
कहते हैं बृहस्पति पंचम में हो तो संतान नहीं होती, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप उस कॉम्बिनेशंस को देखिए, अपनी सप्तांश कुंडली में भी चेक कीजिए कि वहाँ संतान का योग है या नहीं। सिर्फ एक ही जगह बता दिया कि बृहस्पति पंचम में हो संतान नहीं होती। बहुत सारी हॉरोस्कोप्स ऐसी हैं जिनमें पंचम में संतान बृहस्पति है और उनको संतान है। तो संतान के लिए वर्ग कुंडली देखना आवश्यक है। बृहस्पति जब पंचम में बैठकर नवम भाव में बैठी अपनी ही राशि को देख रहे हों तो ये कॉम्बिनेशन अपने आप में अच्छा होता है। भाग्येश भाग्य स्थान को देखे और लक्ष्मी स्थान यानी पंचम स्थान से देखे तो व्यक्ति को पूर्व पुण्यों का लाभ मिलता है। व्यक्ति अपने जीवन में कहीं ना कहीं पिछले जन्म के अच्छे भोगों को इस जन्म में भोगता है, अच्छे कार्य करता है, सदकर्म करता है, धर्म के प्रति आस्था, धार्मिक प्रचार करने वाला, पिता की सेवा, पिता को सहयोग देने वाला होता है, पिता से सहयोग प्राप्त करने वाला होता है, स्वयं के बल पर, अपने ज्ञान के बल पर अपने भाग्य में वृद्धि करने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। बृहस्पति की सप्तम दृष्टि लाभ भाव पर हो, लगातार किसी न किसी तरीके से सोर्स ऑफ इनकम ऐसे लोगों को बना रहता है। अपनी ज्ञान, अपनी ऊर्जा, अपनी बुद्धि, अपनी विवेक के बल पर ऐसे लोग जीवन में अच्छा धन कमाते हैं। और बृहस्पति की नवम दृष्टि लग्न पर भी आ रही है, इसका मतलब ऐसा बृहस्पति मान सम्मान में भी वृद्धि करेगा, समाज में आपको अच्छी उठ बैठ दिलाएगा, साथ ही साथ सामाजिक तौर पे आपको जीवन में तरक्की कराएगा, आपके ऊपर आने वाली परेशानियों को रोकेगा, अड़चनों को रोकेगा, धन के साधन बना के रखेगा। किसी न किसी रूप से आपको हमेशा धन की स्थितियां बनी रहेंगी, चाहे आप किसी भी परिस्थिति में हों, लेकिन धन आपको अवश्य प्राप्त होगा। तो ये अपने आप में एक बहुत अच्छा योग यहाँ बृहस्पति का है। अब हम बात करेंगे कि बृहस्पति अगर छठे घर का मालिक होकर छठे ही घर में हो तो कैसा होगा। कि कर्क लगन वालों के लिए षष्ठेश और नवमेश बृहस्पति छठे ही घर में हो तो कैसा। षष्ठेश षष्ठम में हो, मेहनत करने की क्षमताएं व्यक्ति की होती हैं, संघर्ष करके आगे चलता है, योजना बना के आगे चलता है, धैर्य नहीं खोता, विवेक के साथ कार्य करता है। बृहस्पति छठे घर का मालिक होकर छठे घर में हो, शत्रुओं को परास्त करता है और लड़ाई झगड़े से नहीं, उनको अपनी बुद्धि से, अपनी अक्लमंदी से, अपने सही सुझाव योजनाओं के द्वारा अपने शत्रुओं को परास्त करता है। क्योंकि ग्रह छठे घर में है तो छठे घर में रोग, ऋण, रिपु तीनों है, उसकी दशा में ये तीनों चीज़ उसको प्रॉब्लम देंगी। अगर ग्रह पीड़ित नहीं है, खराब नहीं है, सूर्य की अभाव से अस्त नहीं है, पाप पीड़ित नहीं है, पाप ग्रहों के स्वभाव में ना हो, राहु केतु के निकट ना हो, तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में कोर्ट कचहरी से, टैक्स के कार्यों से, बीमारी से, डॉक्टरी से, मेडिकल स्टोर से, किसी प्रकार के एजेंट बनकर, मेडिकल एडवाइज़र बनकर अपने जीवन में अच्छी तरक्की प्राप्त करते हैं। बृहस्पति को छठे घर में बैठकर कहा गया है कि ये छठे घर का बृहस्पति धन के लिए अच्छा होता है, और इसमें कोई संदेह नहीं कि धन कारक ग्रह अगर धन के भाव को वापस दृष्टि दे कि आपका बृहस्पति छठे घर में बैठा है और धन भाव को वापस दृष्टि दे रहा है, इसका मतलब है आपको धन की प्राप्ति कराएगा, किसी न किसी माध्यम से आपको जीवन पर्यंत सोर्स ऑफ इनकम दिलाता ही रहेगा। तो धन के लिए लोग बाग समझते हैं कि बृहस्पति छठे घर में है तो बेकार है, लेकिन नहीं, धन का कारक धन भाव से संबंध बनाए तो बहुत सारे शास्त्रों में लिखा हुआ कि बृहस्पति छठे घर में अच्छा होता है, धनदायक होता है। वहीं बृहस्पति भाग्येश भी हैं और भाग्य स्थान का मालिक अपने से दशम में बैठे संघर्ष के घर में, यानी संघर्षों से सफलता, संघर्षों से अपने भाग्य को उदय करने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। बृहस्पति की दशम दृष्टि, सॉरी बृहस्पति की पंचम दृष्टि अगर दशम भाव के ऊपर आए तो इसको कहते हैं संघर्ष की दृष्टि छठे घर से निकली और दशम भाव पर पड़ी। नौकरी के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने का योग है, कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने का योग, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन बनता है एक तरीके से दशम का और छठे का। दशम में संघर्ष, सफलता, व्यापार, व्यवसाय, और वहीं छठा घर संघर्ष से इन सबको उदय करता है। तो आप ये समझ लीजिएगा कि छठे का और दशम का कनेक्शन बृहस्पति आपको ब्लेसिंग्स देंगे, आपके कार्य को आगे बढ़ाएंगे। वहीं बृहस्पति को आप देखिएगा ये द्वादश को भी देखता है। छठे घर से बैठकर अगर द्वादश को दृष्टि देता है तो इसका मतलब है ऐसा ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में, बीमारी में खर्च करा सकता है, व्यर्थ की यात्राओं पे खर्च करा सकता है, दूर विदेश से जुड़कर कार्य करने का योग मिल सकता है, मल्टीनेशनल कंपनी के लिए आप काम कर सकते हैं, आपको वहाँ नौकरी प्राप्त हो सकती है। या कह सकते हैं दूर स्थानों से जुड़कर कि मैं विदेश के लिए बहुत समय से ट्राई कर रहा था, मुझे विदेश में नौकरी मिल गई। ऐसे लोग कभी-कभी बैंकिंग के क्षेत्र में भी बहुत बड़ी सफलता प्राप्त कर लेते हैं कि उनका बैंकिंग सेक्टर में कार्य हो जाता है और बैंकिंग सेक्टर में जाकर वो अपने जीवन में अच्छी खासी सफलता हासिल कर लेते हैं। वैसे भी योग आपकी इस कुंडली में दिखाई देते हैं कि आपका बृहस्पति अगर छठे घर में इस स्थिति में हो तो ये ग्रह खराब नहीं है, ये ग्रह आपको अवश्य सफलता देगा, लेकिन ग्रह छठे में है तो संघर्ष से सफलता देगा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये थे बृहस्पति अगर छठे घर में बैठे तो कैसे परिणाम आपको देंगे। अब हम बात करते हैं कि बृहस्पति देव कर्क लगन वालों के लिए अगर सप्तम भाव में बैठे तो कैसे परिणाम देंगे? सप्तम भाव में बैठा हुआ शुभ ग्रह हमेशा से ये प्रयास करता है कि सप्तम भाव से मिलने वाले कारकत्वों को वो बचा कर रखे, चाहे वो व्यापार हो, चाहे वो सामाजिक स्थिति हो, चाहे वो आपके रिलेशनशिप्स हों, वैवाहिक जीवन हो। सौम्य ग्रह का सप्तम भाव में बैठना एक अच्छा ही होता है। कहा जाता है कि बृहस्पति जहाँ बैठे और जहाँ देखें वहाँ के लिए बेहतर ही होते हैं, तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। भले ही ग्रह नीच का है, लेकिन आपको यहाँ बिल्कुल भी घबराना नहीं है। सबसे पहले आप ये देखिएगा कि छठे घर का मालिक केंद्र में नीच का है। कहते हैं छठे का मालिक, तीसरे का मालिक अगर नीच का होके केंद्र में बैठता है तो ये अप-, ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं देता, इसमें कोई संदेह नहीं है। हमने इसको बहुत सारी कुंडलियों पर लगाकर भी देखा है। वहीं भाग्य स्थान का मालिक भी है बृहस्पति और सप्तम में नीच का है। तो आप ये समझिएगा कि एक तरफ तो छठे का मालिक नीच का होके नीच जैसे फल नहीं देता, वहीं भाग्येश है और भाग्य स्थान का मालिक दो तरीके से आप देखो कि भाग्य सप्तम में नीच का, लेकिन भाग्य सप्तम में यह राजयोग भी है क्योंकि त्रिकोण का मालिक केंद्र में है। इसलिए इस ग्रह से इतना घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि लोग बाग सो, सोचते हैं कि मुझको तो नीच के ग्रह की महादशा आ रही है। हो सकता है आपकी कुंडली में इसका नीच भंग राजयोग हो, बृहस्पति की वर्ग कुंडलियों में बहुत अच्छी स्थिति हो जिससे आपको फायदा मिल जाए। तो पहली कोशिश बृहस्पति की रहेगी आपके जीवन में इस तरीके से आपको सेव करने की। हाँ, अब बात यह है कि छठे का मालिक सप्तम भाव में नीच का होकर अगर पाप पीड़ित है, खराब ग्रहों से पीड़ित है, यानी अशुभ ग्रहों का उसके ऊपर प्रभाव है, जो नेचुरल अशुभ ग्रह होते हैं, सूर्य की आभाओं से अस्त हो, राहु केतु एक्सेस के निकट हो, तो ये ग्रह आपको दशा अंतर्दशा में हस्बैंड वाइफ के बीच डिस्प्यूट दे सकता है, हेल्थ इश्यूज दे सकता है, बीमारी दे सकता है, काया कष्ट आपको दे सकता है। अगर ये स्वस्थ अवस्था में है, इसके ऊपर कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये ग्रह आपको परेशान नहीं करेगा। वहीं बृहस्पति भाग्येश होकर सप्तम में है, कभी-कभी पत्नी के आने के बाद या पति के आने के बाद, विवाह होने के बाद आपके जीवन में भाग्य उदय होता है, क्योंकि वो भाग्य स्थान है और ये पति या पत्नी का स्थान है। नवमेश का सप्तम में आकर बैठना एक राजयोग है। जब भाग्य का आपकी पब्लिक इमेज से संबंध बन जाए तो ये ग्रह आपको सपोर्ट करता है सामाजिक रूप से कार्य करने के लिए, सामाजिक कल्याण के लिए, व्यापार के अंदर अच्छी उठ-बैठ बनाने के लिए ये ग्रह आपको प्रेरित करता है। और ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अच्छा कार्य करते हुए आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ये सौम्य ग्रह है, सात्विक ग्रह है, खराब नहीं करता। इसका मतलब है खराब कार्यों में भी लिप्त नहीं करता।
बृहस्पति सप्तम भाव से बैठकर एकादश को दृष्टि देते हैं अपनी पंचम, यानी सोर्स ऑफ इनकम, लाभ के स्रोत आपके बनाकर रखेगा बृहस्पति, आपको धन देगा। ये धन आपको अपने से बड़े भाई बहन के साथ कार्य कर कर भी मिलते हैं। बृहस्पति की लग्न के ऊपर पड़ने वाली दृष्टि आपको जीवन में आने वाली परेशानी और दुविधाओं से बचाती है, क्योंकि मैं इसको यहाँ भाग्य की दृष्टि कहूँगा, क्योंकि वो भाग्येश है। साथ ही साथ बृहस्पति जब लगन को दृष्टि देते हैं तो कहते हैं एक सौम्य ग्रह अगर लगन को दृष्टि दे तो आपके ऊपर अगर कोई बुरी चीज़ पड़ने वाली है, कोई बुरा प्रभाव है, कोई घटना है, कोई संकट है, तो उसको बृहस्पति यहाँ सेव कर लेता है। केंद्र में बैठा हुआ बृहस्पति तो वैसे भी अच्छा ही माना जाता है। साथ ही साथ बृहस्पति को अगर सप्तम से बैठकर अपनी नवम दृष्टि से वो तीसरे घर को देखता है, यानी अपने से छोटे भाई बहनों के साथ सहयोग प्राप्त करता है, सबके साथ बनाकर चलने वाला होता है, मित्रों से, पड़ोसियों से, जानकारों से अपना सहयोग बनाता है, अपने ज्ञान के बल पर ऐसा व्यक्ति जीवन में आगे बढ़ता है। तो घबराने की आपको यहाँ ज़रूरत नहीं है कि अगर आपका ग्रह नीच का है तो आप परेशान हो जाएं कि मुझे नीच के ग्रह की दशा आ गई, लेकिन पीड़ित नहीं होना चाहिए, क्योंकि पीड़ित होने के बाद उस ग्रह के फलों में कमी आ जाती है। बात करते हैं कि बृहस्पति अगर आपकी कुंडली के अंदर बैठा हुआ हो अष्टम भाव में तो कैसे फल देगा। कर्क लगन के लिए सबसे पहले छठे घर का मालिक अष्टम भाव में है, विपरीत राजयोग बनता है कि एक खराब घर का मालिक एक खराब घर के अंदर गया। अच्छी बात यह है कि वो ग्रह सौम्य ग्रह है, वो ग्रह सात्विक है। अगर कोई शुभ ग्रह विपरीत राजयोग बना रहा हो तो वो तो पहले से ये प्रयास करेगा कि मैं इसका बुरा ना करूं। अब छठे का मालिक अष्टम में है, यानी सिक्स्थ हाउस से रिलेटेड कारकत्व और अष्टम से संबंधित कारकत्वों का मिलन हो रहा है, यानी रोग ऋण रिपु का अड़चन परेशानी दुविधा से संबंध बन रहा है। यानी रोग भी मिलेगा, ऋण भी मिलेगा, रिपु भी मिलेंगे, अड़चन परेशानी भी होंगी, लेकिन जब आप इन परिस्थितियों में फंस जाओगे तब आपको ये ग्रह विपरीत राजयोग देगा। इसका मतलब ही सीधा यही है कि विपरीत परिस्थितियों में फंसने के बाद फल देने वाला योग विपरीत राजयोग कहलाता है। तो उस हिसाब से ये कॉम्बिनेशन यहाँ बनता है। सौम्य ग्रह का अष्टम भाव में आना शत्रुओं को परास्त करता है, बीमारियों को दूर करता है, आयु में वृद्धि करता है, कुटुंब वृद्धि करता है, परिवार के लोगों से सुख सहयोग दिलाता है, साथ ही साथ पैतृक संपत्ति की प्राप्ति कराता है अगर ये ग्रह यहाँ पीड़ा में नहीं है तो। बृहस्पति यहाँ पर बैठकर सीधी धन भाव को दृष्टि दें तो परिवार से भी धन मिलेगा, स्वयं के बल पर भी धन मिलेगा, सोर्स ऑफ इनकम मिलेगी।
भाग्य स्थान का मालिक होकर ग्रह अपने से द्वादश में हो तो व्यक्ति को भाग्य बनाने के लिए बहुत ज़्यादा जटिल परिश्रम करना पड़ता है, क्योंकि भाग्य का मालिक अपने से द्वादश में। ऐसे लोगों की शिकायतें होती हैं कि हम जितनी मेहनत कर रहे हैं उसका परिणाम हमें उतना मिलता नहीं है। ये उसी कॉम्बिनेशन के कारण आता है कि मेरे भाग्य का मालिक अपने से द्वादश यानी व्यय में गया और वो कुंडली से आठवां घर भी कहला रहा है। इसका मतलब ग्रह दोनों जगह से प्रॉब्लम में है, एक से अष्टम में है, एक से द्वादश में, यानी ऐसा ग्रह तंग तो करेगा। बृहस्पति की अष्टम भाव में बैठ के दृष्टि जब द्वादश भाव के ऊपर जा रही हो तो पैसा भी खर्च होगा। आय से अधिक खर्च होने की स्थितियां ऐसे कॉम्बिनेशन में कभी-कभी बन जाती हैं। व्यक्ति पूरी दशा में पैसा खूब कमाता है, लेकिन वो पैसा उसका किसी न किसी परेशानी, दुविधा, बीमारी, कर्ज आदि में खर्च होता रहता है। फिजूल खर्च लाइफ में होते रहते हैं। सोर्स ऑफ इनकम बना रहता है क्योंकि बृहस्पति यहाँ भाग्येश होकर धन भाव को दृष्टि देते हैं। बृहस्पति की अष्टम भाव में बैठकर जब चौथे घर के ऊपर दृष्टि हो तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में बृहस्पति की दशा अंतर्दशा में अवश्य ही कोई प्रॉपर्टी, प्लॉट, मकान आदि बना लेता है, रिनोवेशन करा लेगा, कोई वाहन परचेज कर लेगा। तो वो कॉम्बिनेशन अपने आप में यहाँ बेहतर दिखाई देता है। अगर आपका बृहस्पति पीड़ा में ना हो तो ही ये ग्रह आपको कुछ दे सकता है। अगर ये यहाँ पीड़ित भी हो गया तो आपको बहुत परेशान करेगा। अब बात करते हैं कि भाग्य स्थान में बृहस्पति कैसे हैं, कि कर्क लगन के लिए षष्ठेश भी हैं तो नवमेश भी हैं, और वो नवमेश होके नवम में बैठे तो समझ लीजिए आपके लिए वरदान है। नवमेश नवन में हो, भाग्य में वृद्धि करेगा, पिता का सहयोग दिलाएगा, धर्म कर्म के कार्य कराएगा, धार्मिकता को बढ़ाएगा, सात्विकता को बढ़ाएगा, ईश्वर के प्रति आपकी आस्तिकता को बढ़ाएगा, ईश्वर के प्रति आस्था को बढ़ावा देगा ये ग्रह। नवमेश नवम में हो रहा है, इसका मतलब है धार्मिक यात्राएं होंगी, धार्मिक कार्य होंगे, एनजीओ खोल सकते हैं, किसी धार्मिक संस्था से जुड़ के कार्य कर सकते हैं, तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा हो गया। साथ ही साथ ये भाग्य स्थान का स्वामी लगन पे दृष्टि दे, यानी लगन में कौन है? आप स्वयं हैं, और भाग्य स्थान का एक पवित्र ग्रह बृहस्पति आपके लगन को दृष्टि दे रहा है, यानी आपकी बॉडी इन सब चीज़ों को स्वीकार करती है कि हाँ, मुझे लोक कल्याण के लिए कार्य करने चाहिए, मुझे सात्विकता के लिए कार्य करने चाहिए, मुझे परोपकार की भावना रखनी चाहिए, मैं स्वयं के लिए नहीं लोगों के लिए भी कुछ ना कुछ करूं। बृहस्पति की दृष्टि पंचम भाव पर भी आती है, जिसको हम कहते हैं बृहस्पति की भाग्य नवम दृष्टि। अपनी संतान के लिए अवश्य करता है, ऐसे लोगों की संतान उनको सहयोग देने वाली होती है।
अपने पूर्व पुण्यों के बल पर जीवन में वो आगे बढ़ता है। इसको ये कह सकते हैं कभी-कभी ऐसे लोगों को ईश्वरीय आशीर्वाद होता है। कुछ चीज़ें इनको जीवन में पहले से ही आभास होनी शुरू हो जाती हैं कि हमारे साथ कौन सी घटना कब क्या कैसे होने वाली है। अगर ये ग्रह यहाँ वक्री होकर भी बैठा है तो मैं इसको कोई ख़राब नहीं मानता, ये ग्रह यहाँ अच्छा ही है, व्यक्ति के विवेक को जागृत करता है। हाँ, बस ये ग्रह राहु केतु से दूर होना चाहिए, पाप प्रभाव से दूर होना चाहिए, नहीं तो व्यक्ति अपने जीवन में कार्य तो फिर भी यही करेगा, लेकिन तब वो कार्य उसके आसानी से संपन्न नहीं होंगे। तब उसमें अड़चने रुकावटें लगातार आएंगी, कुछ समाज के लोग बाधा डालेंगे, कुछ घर परिवार के लोग बाधा डालेंगे। तो उस लिहाज से अच्छा है, क्योंकि नवम भाव लक्ष्मी त्रिकोण है और लक्ष्मी त्रिकोण का मालिक उसी स्थान में हो तो व्यक्ति को पैसे की चिंता नहीं होती, ईश्वर उसको धन दे ही देते हैं। तो उस हिसाब से ही अच्छा योग यहाँ बन रहा है। बृहस्पति अगर आपकी कुंडली के दशम भाव में बैठे तो कैसा? मित्र राशि में बैठा बृहस्पति है, लेकिन वो मेष राशि है। मेष राशि एक उत्तेजनाओं से भरी हुई राशि होती है, व्यक्ति को कार्य में जल्दबाजी दे सकती है, जोश दिला सकती है। उस जोश में कहते हैं कि बृहस्पति तो बहुत समझदार व्यक्ति विशेष हैं, उनको कहाँ से क्रोध आएगा, लेकिन भैया वो जिसकी राशि में है उसके भी तो कुछ फल ग्रहण करेगा। तो ऐसे लोगों को कार्य में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। दशम का बृहस्पति अपने आप में एक वरदान साबित होता है। वो इसलिए है कि दशवा भाव कुंडली का कर्म करने का स्थान है। आपका कर्म आपको बता रहा है कि आपको सात्विक करने, कर्म करने हैं या खराब कर्म करने हैं। आप अपने जीवन में गलत कामों से आगे बढ़ोगे या अच्छे कामों से आगे बढ़ोगे। तो अच्छे कामों को करना, अच्छे कामों को स्वीकार करना और अच्छे ही कार्यों का प्रचार प्रसार करना ऐसे लोगों के साथ देखा गया है। ज्योतिष से संबंधित कार्य, कानून से संबंधित कार्य, कर्मकांड, धार्मिक कार्य, उपदेश देना, किताबों से संबंधित, प्रकाशन से संबंधित कार्य ऐसे लोगों के जीवन में करते हैं तो उनको लाभ मिलता है। मतलब धर्म के प्रचार प्रसार करने से लाभ मिल रहा है। मंदिर बनवाने का कार्य है, जगह जगह लोगों के साथ जुड़कर धार्मिक कार्य कर रहे हो, योजना एक तरीके से आयोजन कर रहे हो किसी चीज़ का कि आज हमने कोई गुरुजी बुलाए हैं, उनसे हम अपने यहाँ पे कथा कहलवाएंगे। गांव-गांव में जाकर दूर-दूर के लोगों से जुड़कर धार्मिक कार्यों करना। क्यों? क्योंकि बृहस्पति आपका भाग्येश है, भाग्येश होके कर्म स्थान में बैठा है, तो आप धार्मिक कार्य ही तो करोगे। आप अपने जीवन में जितने धार्मिक कार्यों को ऐड करोगे उतना अच्छा। आप स्कूल कॉलेज बनवा सकते हैं, लोगों को शिक्षा दे सकते हैं, फ्री शिक्षा दे सकते हैं, फ्री कोचिंग चला सकते हैं। वैसा भी योग इन्हीं कॉम्बिनेशंस के कारण आता है। जब बृहस्पति यहाँ से बैठकर पंचम दृष्टि से धन भाव को देखें, बोलचाल से पैसा कमाएगा, धन की कमी नहीं होगी, सोर्स ऑफ इनकम लगातार व्यक्ति को जीवन में बना रहेगा। पैसे से संबंधित स्थितियां लगातार आएंगी, चाहे पैसा कहीं से आए, लेकिन धन आएगा ही आएगा।
साथ ही साथ जब बृहस्पति यहाँ से बैठकर चौथे घर को दृष्टि दें तो आपके परिवार के सुख को संभालने वाला है, आपको जीवन में अच्छा मकान, अच्छी रहन सहन देने वाला ये ग्रह होगा। और नवम दृष्टि जब शत्रु भाव पर हो तो रोगों को हराने वाला, रोगों को हरने वाला, शत्रुओं को परास्त करने वाला होगा। ऐसा व्यक्ति बहुत ही धैर्य से, विवेकता से कार्य करते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ता है। लेकिन कभी-कभी इनके भीतर उत्तेजनाएं देखी जाती हैं, वो कोई ज़्यादा बड़ी बात यहाँ नहीं है। षष्ठेश का छठम छठम भाव को देखना, यानी छठे घर का मालिक छठे घर को देख रहा है, शत्रुओं पर विजय मिल रही है, रोगों पर विजय मिल रही है, परेशानियों पर विजय मिल रही है, संघर्ष को बढ़ावा मिल रहा है और जीवन में तरक्की हो रही है। ऐसा ग्रह बिल्कुल भी पीड़ा में नहीं होना चाहिए, ना राहु केतु के निकट हो, ना पाप ग्रहों से पीड़ित हो, ना अस्त हो। अगर होगा तो उतनी ही इन चीज़ों में कमी आती चली जाएगी। और अगर सौम्य ग्रहों के साथ है, धनयोग राजयोग में है, तो ऐसा ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में आपको करोड़पति अरबपति भी बना सकता है। चलिए बात करते हैं बृहस्पति अगर आपका लाभ भाव में बैठे तो कैसा। लाभ भाव सोर्स ऑफ इनकम देने वाला भाव, जहां से मिलता है आपको लाभ, वहां पर कोई भी ग्रह चला जाए उसकी दशा अंतर्दशा में वृद्धि होती है, बढ़ोतरी होती है, फायदा मिलता ही मिलता है। तो पहले तो आप ये देखिएगा कि भाग्य स्थान का मालिक लाभ भाव में है, यानी भाग्य और लाभ का एक संगम बन गया। इसकी दशा अंतर्दशा आपको जीवन में कभी भी आएगी, सोर्स ऑफ इनकम देगी, फायदा अवश्य देगी। लगातार किसी न किसी तरीके से योजनाएं करके आपको फायदा मिलता रहेगा। आप कार्य करने के लिए आगे चलिए, आपका भाग्य आपका साथ देगा। आप कार्य करने के लिए आगे चलिए, आपकी योजनाएं आपका साथ देंगी। तीसरी दृष्टि, जब इसकी पंचम भाव, पंचम दृष्टि इसकी तीसरे भाव पर आ रही हो तो इसको ये कह सकते हैं ऐसा व्यक्ति योजनाबद्ध तरीके से कार्य करता, किसी भी चीज़ को फटाफट नहीं करता, उसके बारे में सोचता है, उसके बारे में योजना बनाता है, कब कौन सा काम मुझे किससे करवाना है, कैसे करना है, इसके लिए कितना धन चाहिएगा, उस सब की योजना बनाता है बृहस्पति। पंचम भाव पर दृष्टि जब बृहस्पति की आए तो संतान का सुख सहयोग दिलाएगी, संतान प्राप्ति दिलाएगी, बुद्धि से लाभ देगी, एजुकेशन में फायदा दिलाएगी। वहीं बृहस्पति की सप्तम भाव पर दृष्टि जब आ रही हो तो कहते हैं आपके पारिवारिक जीवन को जोड़ने का प्रयास करेगा। बृहस्पति को यह भी कहा जाता है कि जो घर परिवार के बड़े बूढ़े होते हैं, हमारे गुरु हमसे बड़े जिनसे हम सलाह लेते हैं, वो भी बृहस्पति ही होता है। किसी के वैवाहिक जीवन में बहुत प्रॉब्लम चल रही है और बृहस्पति की दृष्टि पर सप्तम पे आ रही है तो कहीं ना कहीं बार बार उस लड़ाई का को सुलझाकर सॉल्व कर लेते हैं, स्थितियां फिर आगे चल जाती हैं, फिर आपको फ़ायदा हो जाता है। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा होता है कि आपकी मैरिड लाइफ को टूटने नहीं देता है।
तो बृहस्पति यहाँ अपने आप में बेहतर ही है। अगर ये ग्रह यहाँ पीड़ित नहीं है तो अपनी दशा अंतर्दशा में आपको अच्छा फल देंगे। अब मैं बात करूं कि द्वादश भाव में बृहस्पति बैठा हो तो कैसा। देखिए, द्वादश भाव को मैं दो तरीके से देखता हूं। पहला तो ये लगन से बारहवां है, दूसरा मैं ग्रह को पंचम भाव से भी देखता हूं, क्योंकि पंचम भाव आपका पूर्व पुण्य का भाव है कि आप अपने जीवन में अपने पिछले कर्मों से क्या लेकर आए हो। पूर्व पुण्य का भाव का मालिक बृहस्पति अपने से अष्टम में है, क्योंकि मैं इसे यहां पंचम से देख रहा हूं, तो पंचम से अष्टम में गया, लगन से द्वादश में। ऐसा ग्रह व्यक्ति से जीवन में बहुत जटिल परिश्रम कराता है। संतान का सुख तो देता है, लेकिन संतान सुख देने में परेशान करता है। कभी-कभी संतान का देरी से होना, मिसकैरेज होना, गर्भपात होना, ऑपरेशन से, चीरे टांके से आपको कोई संतान हो रही है, वो भी यहाँ से ही आता है। जब आप बड़ी विद्या यानी मास्टर डिग्री करने की बात करते हैं, तब ये आपको बहुत ज़्यादा आपकी परीक्षाएं लेता है। करा तो देता है, लेकिन परीक्षाएं बहुत लेता है। द्वादश में बैठ के बृहस्पति छठे घर को जब दृष्टि दे रहा हो तो इसको कहते हैं कि ये छठे घर को वापस दृष्टि दे रहा है, यानी संघर्षों से सफलता। आप प्रतियोगी परीक्षाओं के अंदर बैठ गए, आपने दो चार पाँच साल तैयारी करी, आपका सिलेक्शन हो गया। पहली बार में ही सिलेक्शन नहीं देगा आपको, ये परेशान करके सिलेक्शन देगा। व्यय स्थान में जाना, कभी-कभी मेहनत का खराब होना, कर्म का खराब हो जाना, जो मेहनत करी वो सब विफल हो गई, जो कार्य करा वो सब विफल हो गया, सब कुछ खर्च हो गया, पैसे का खर्च होना भी इस दशा में देखा जाता है। नवमेश होके भाग्य, भाग्य स्थान का मालिक होके, यानी नवमेश होके जब द्वादश में बैठे, आपके भाग्य को बनाने के लिए आपको घर से दूर जाना पड़ सकता है। भाग्य को उजागर करने के लिए घर से दूर जाओ, बाहर जाकर कार्य करो, बाहर रहकर कार्य करो। ये कॉम्बिनेशन विदेश में जाकर कार्य करने और विदेश यात्रा कराने का भी एक योग है, क्योंकि एक सौम्य ग्रह की राशि में, वायु तत्व राशि में बृहस्पति बैठा है, छठे का मालिक होके बैठा हुआ है और भाग्य भवन का मालिक होके बैठा है। इसका मतलब ऐसे लोग अपने जन्म स्थान से ज़्यादा अन्य दूसरे स्थान पर जाकर तरक्की ज़्यादा करते हैं। बृहस्पति की पंचम दृष्टि जब चौथे चौथे घर पर आ रही हो तो व्यक्ति अपने जीवन में इस दशा अंतर्दशा के अंदर प्रॉपर्टी, भूमि, जमीन, जायदाद आदि परचेज करता है, या इसको ये कह सकता हूँ ऐसे व्यक्ति को निश्चित अपने जीवन में प्रॉपर्टी का सुख मिलता है।
स्वयं के बल पर व्यक्ति जीवन में मकान बनाता है। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है, अपने शत्रुओं को कंट्रोल करता है, अपनी प्रॉब्लम्स को कंट्रोल करता है, चाहे वो उसकी खुद की सूझबूझ हो, चाहे वो ईश्वरीय कृपा हो। तो उस लिहाज से, क्योंकि हमें भूलना नहीं चाहिए कि हमारा ग्रह अगर छठे का मालिक है तो भाग्य का मालिक भी तो है। भाग्येश भले ही द्वादश में गया है लेकिन है तो वो भाग्येश, भले ही कष्ट से भाग्य बनेगा लेकिन भाग्य अवश्य बनेगा। वो भाग्य विदेश में भी बन सकता है। ऐसे बहुत हॉरोस्कोप में हमने यहाँ कॉम्बिनेशंस पहले भी देख चुके हैं और शास्त्र में भी इसके बारे में लिखा हुआ है। तो उस लिहाज से अच्छा है, ऐसा बृहस्पति पीड़ित नहीं होना चाहिए, अशुभ ग्रहों के प्रभाव में ना हो, पीड़ित ना हो, राहु केतु के नज़दीक ना हो, सूर्य से अस्त ना हो तो दशा अच्छी होगी, अन्यथा दशा खराब होगी। फिर वो दशा आपको बिल्कुल दूसरे वे में ले जाएगी। जितना कमाओगे उससे कहीं अधिक खर्चा, उससे कहीं अधिक खर्चा आपके जीवन में चलेगा और धीरे धीरे करके आप कर्ज के अंदर फंसते चले जाओगे। तो इन चीज़ों का आपको रखना होगा यहाँ ध्यान। तो ये था कर्क लगन वालों के लिए बृहस्पति देव सभी द्वादश भावों में बैठकर कैसा परिणाम देने वाले हैं, उसके बारे में हमने यहाँ चर्चा आपसे की है। तो आप अपनी कुंडली के अंदर देख सकते हैं कि आपका बृहस्पति कहाँ बैठा है और कैसे परिणाम आपको यहाँ देने वाला है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने मैं हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।